स्टार्ट करनी है, ठीक है। अच्छा ये माइटी ने डेवलप किया है, ठीक है, सेंट्रलाइज्ड अप्रोच है, ठीक है, third private third party authentication को इन डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क। अब allow user to access the service distributed वो करते हैं, ठीक है, सर्विसेज को एक्सेस करते हैं, ठीक है। अब इसमें ये है कि यूजर का इससे कोई वो नहीं होता कि जो यूजर्स हैं, ठीक है, आ, वो वर्क स्टेशन वो जरूरत नहीं है उसको किसी के साथ भी, ठीक है। एक सेंट्रलाइज सर्वर है जो इन तमाम को कोऑर्डिनेट करता है और उसको वो यूज करता है, ठीक है। अब इसके दो वर्जन है, जिस तरह मैंने आपको बता दिया कि वर्जन फोर है और वर्जन नंबर फाइव है, ठीक है। Its first report identified the requirements as it is secure, reliable, transparent, and scalable. Implemented using authentication protocol based on Needham Schober. अच्छा, अब यहाँ पर हम वर्जन फोर को थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हैं कि वर्जन फोर में कैसे ये कम्युनिकेशन करता है। तो a basic third party authentication scheme have an authentication server, have an authentication server AS represent uh, किससे करते हैं रिप्रेजेंट? हम AS से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। User initially negotiate with AS, अगर एक यूजर लॉगिन होना चाहे तो वो क्या करता है, AS के साथ नेगोशिएट कर नेगोशिएट करता है, ठीक है। AS provides a non-corruptible authentication credential, ticket granting ticket, TGT. AS उसको क्या करता है, कुछ क्रेडेंशियल प्रोवाइड करते हैं, TGT. Have a ticket granting server, TGS. So user subsequently request to access to the other services from the TGS on the basis of users in TGT.
अब इस डायलॉग को कैसे मेंटेन करता है? Obtain ticket granted ticket from AS. A stands for authentication server, once per session, एक बार। Obtain service granting ticket TGT, वो ये गेट कर लेता है ticket granting ticket for each distinct service required. Number three, client server exchange to obtain the server on every service request. अब ये कुछ वेरिएबल्स है, यहाँ पर आप इसको देख लें कि हम इसको फिर यूज करेंगे कैसे। C stands for client, A stands for authentication server, V stands for server, IDC stands for identifier of the user on client C, IDV identifier of V, PC password of user on C, AD the network address of C, KV secret encryption key shared by AS and V, TS the timestamp, and the pipe symbol is for the concatenation. अच्छा, अब देखिए होता क्या है कि क्लाइंट जो है ऑथेंटिकेशन सर्वर को रिक्वेस्ट करता है कि मुझे ऑथेंटिकेट करो, तो उसके बेस पर क्लाइंट जो है इसे गेट करता है आईडी ऑफ सी, यानी login name of the client and the password. ID of C देखें क्या है, login and PC is the password of the client. ये लिया और ये क्लाइंट जो है कि सर्वर के साथ देखें, अब होता ये है कि एक कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट में एक से ज्यादा सर्वर्स पॉसिबल हैं। मसलन मैं अगर ये कह दूं कि अबासीन यूनिवर्सिटी है, उसमें एक बंदा आता है और वो अपना ट्रांसक्रिप्ट लेना चाहता है, तो वो एक सर्वर के साथ कनेक्टेड है। अगर फॉर एग्जांपल वो अपना अकाउंट क्लियर करना चाहता है तो अकाउंट सेक्शन में जाएगा, तो अकाउंट सेक्शन को मेंटेन करने के लिए दूसरा सर्वर है, ठीक है। आ, अपनी अटेंडेंस को इंश्योर करना चाहते, अपने अटेंडेंस को देखना चाहता है, ठीक है। आ, आ, तो एक तीसरा सर्वर है अब ये। तो क्लाइंट जो है अपना लॉगिन और पासवर्ड देकर साथ में ये बताता है कि किस सर्वर के साथ मैं कम्युनिकेशन करना चाहता हूं, सही। अच्छा, अब सर्वर क्या करता है, इसको एक टिकट प्रोवाइड कर देता है फॉर this purpose. अब इस टिकट के कंटेंट्स क्या हैं, ये देखें टिकट के कंटेंट्स हैं। ID of client, PC password of the client and ID of V. और ये टिकट जो है इसको प्रोवाइड कर देता है। किसको प्रोवाइड कर दिया इसने? क्लाइंट को प्रोवाइड कर दिया। अब क्लाइंट जो है ये टिकट लेकर सर्वर को प्रोवाइड कर देता है। अब सर्वर को प्रोवाइड करते हैं ticket along with his ID, along with his ID. तो सर्वर क्या करता है, क्लाइंट विद his ID. तो अब देखें KV is the password of the server. आप देखें यहां पर, आप देखें मैं आपको शो कर दूं, KV the secret encryption key shared as the AS and the V in authentication server और V के बीच में ये शेयर है। तो इसको इसने यूज किया और इस टिकट को डिक्रिप्ट कर लेता है। जब ये सर्वर इस टिकट को डिक्रिप्ट कर लेता है तो यहां पर देखिए आईडीसी यहां पर भी मौजूद है और टिकट के अंदर भी मौजूद है। तो अगर ये आईडी और ये आईडी दोनों सेम होंगी तो क्या मतलब इसका होगा, कोई बता सकता है कि क्या होगा फिर ऐसी सूरत में? हाँ
कोई आइडिया नहीं है सर।
जी बताएं।
सर कोई आइडिया नहीं है।
सर फरीदुल्लाह कह रहे हैं कोई आइडिया नहीं है।
मतलब
देखिए टिकट आपने खरीदा है ना, ठीक है, आपने खरीदा है ना, तो टिकट जब आप लेके आते हो सर्वर के पास तो आपसे टिकट भी लेते हैं, साथ ही आपसे तज़किरा या शनाख्ती कार्ड भी मांगता है।
हाँ सर।
तो क्यों मांगता है कि ये टिकट आप ही का है कि नहीं?
हाँ सर वेरिफिकेशन के लिए सर
ऑथेंटिकेशन के लिए।
हाँ, अब आइडिया हो गया कि नहीं?
आइडेंटिफिकेशन के लिए। हाँ सर हो गया अभी।
हाँ थोड़ा अपना अकल भी इस्तेमाल करे समझ आ गई कि नहीं?
सर मैंने बताया
तो देखें देखें तरीक यही मकसद होता है ना कि देखिए अगर आप फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल बॉर्डर्स को आप क्रॉस करते हो जहाज़ में आप बैठते हो एरोप्लेन में आप बैठते हो तो टिकट के साथ वो आपका पासपोर्ट क्यों चेक करते हैं?
सर आ गई अब।
क्यों? टिकट के ऊपर उस बंदे का नाम होता है कि जिसको ये टिकट इशू किया गया होता है।
Sir
अब अगर टिकट से फॉर एग्जांपल इशू हुआ है से फॉर एग्जांपल इमदादुल्ला को आ? और उसको ले लेता है ये महमूद। तो जब ये एरोप्लेन में बैठेगा तो <coughs> वहाँ पर जो चेकर है उससे पासपोर्ट भी मांगेगा और उससे टिकट भी मांगेगा। और टिकट के ऊपर वो देखेगा कि ये इसके ऊपर जो आईडी है इसी बंदे की है या किसी और बंदे की है। Do you understand what am I saying?
yes sir clearly.
तो उसको अलाउ करेगा। अगर नहीं होगा तो फिर क्या होगा? उसको उधर ही रोक लेता है। एक मिनट, यूनिवर्सिटी से कॉल्स ही इतनी आ रही है आपके क्लास के दौरान के। अच्छा, ये अब थोड़ा आइडिया क्लियर हो गया कि नहीं आपको? हाँ,
यस सर, थोड़े बहुत।
अच्छा, अब देखें लाइन वन में आप देखें कि एक क्लाइंट जो है ऑथेंटिकेशन सर्वर को, यानी एक्चुअल सर्वर ये नहीं है, ये ऑथेंटिकेशन सर्वर है, उसको रिक्वेस्ट करता है कि मैं एक स्पेसिफिक सर्वर के साथ कनेक्ट होना चाहता हूं।
यस सर।
देखें जो एरो आपको नजर आ रहा है, सही? तो इस बेस पर क्या होता है कि ऑथेंटिकेशन सर्वर ने क्लाइंट को टिकट इशू कर दिया। अब ये क्लाइंट क्या करते हैं, इस टिकट को लेकर सर्वर के पास चला जाता है और उसको ये टिकट शो कर देता है कि ये टिकट मैंने लिया है, इस बेस पर आप मुझे आप एक सर्विस प्रोवाइड कर दें। तो अब देखें कि ये वी और ये वी, इससे पता चलेगा कि ये टिकट इसी स्पेसिफिक सर्वर को ही इशू किया गया है। और आईडीसी और इस आईडीसी से क्या पता चलेगा कि जो क्लाइंट इस टिकट को लेकर आया है ये वही क्लाइंट है जिसको ये टिकट इशू हुआ हुआ है।
तो क्लाइंट को भी इंश्योर हो गया कि जिस सर्वर के साथ मैं कम्युनिकेट कर रहा हूं it is the genuine server, और सर्वर को भी ये इंश्योर्ड है कि जो बंदा टिकट मेरे पास लेकर आया है वही बंदा है कि जिसको ये टिकट इशू हुआ है। I think you are understanding what am I saying.
Sir clearly.
अच्छा, अब देखें, मैं अगर एक सिंपल सा नेटवर्क ले लूं तो सिंपल सा नेटवर्क में तो नॉर्मली एक ही सर्वर होता है और एक आ, उसी के ऊपर हम केरबरोस को भी इन्वोक कर देते हैं और उसी के ऊपर जो है हम डेटाबेस को भी इंस्टॉल कर देते हैं और उसी के ऊपर जो है हम वेब सर्विसेज को भी डिप्लॉय करते हैं, सारा कुछ हम कर लेते हैं। लेकिन अब अगर ये एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें तो ये सर्वर और ये नेटवर्क चल पड़ेगा, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल आप ये कहते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के लिए, स्टेट बैंक ऑफ अफगानिस्तान के लिए मैं एक पूरा सेटअप बनाना चाहता हूं कि जहां पर थाउजेंड्स ऑफ क्लाइंट्स हैं आ? और जहां पर अदर बैंक्स इंफॉर्मेशन भी आपके पास अवेलेबल हैं, तो ये चीज फिर एक सिंपल एक सर्वर से काम ही फिर नहीं चलता, फिर आपको ये वर्क डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है। तो कैसे हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया कि इस सूरत में हमने तीन एंटिटीज को कंसिडर किया है, one client, one authentication server और तीसरा सर्वर। तो क्लाइंट ने इनडायरेक्टली सर्वर को कम्युनिकेट किया, किसके थ्रू? ऑथेंटिकेशन सर्वर के थ्रू। किसके थ्रू? ऑथेंटिकेशन सर्वर के थ्रू। और अब क्लाइंट को भी ये चीज क्लियर है कि मैं एक्चुअल सर्वर के साथ कम्युनिकेशन कर रहा हूं, और एक्चुअल सर्वर भी इंश्योर्ड है कि मेरे पास एक्चुअल क्लाइंट ही कम्युनिकेशन में है, लेकिन इसके बीच में जो इंटरमीडिएट सर्विस या रोल जो प्रोवाइड कर रहा है वो कौन कर रहा है? ऑथेंटिकेशन सर्वर। वो कौन कर रहा है? ऑथेंटिकेशन सर्वर। अच्छा, ये एक सिंपल सा डायलॉग है, it is the simple dialogue, ठीक है ना। अब इसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही है इस सिंपल डायलॉग में कि life time associated with the ticket granting ticket, यानी इसका जो टिकट है इसका ड्यूरेशन कितना है। तो अगर बहुत छोटा होगा तो वो बार बार आपसे पासवर्ड मांगेगा, अगर बहुत लॉन्ग होगा तो रिप्ले अटैक्स के फिर चांसेस हैं।
So the threat is that an opponent will steal the ticket and will use it before it expires. इसमें इशू ये है कि वो जो है अपोनेंट क्या करेगा, वो इसको चोरी कर लेगा और इसको यूज कर लेगा इसको एक्सपायरेशन ड्यूरेशन से पहले। तो ये जो है इसमें इशू आ रहा है, ठीक। तो अब इस पर्पस को रिजॉल्व करने के लिए हमने क्या कर दिया, जो एक्चुअल ऑथेंटिकेशन है इन वर्जन फोर केरबरोस, इसको हम अब डिप्लॉय कर रहे हैं। तो अब इसमें अगर आप देखें तो हमने टाइम स्टैम्प को भी डाल दिया है। तो टाइम स्टैम्प का क्या फायदा होता है कि एक सर्वर के पास जब एक कस्टमर आता है तो सर्वर को उसका टाइम का भी पता होता है कि ये टिकट कब इशू हुआ है और कितनी देर के लिए ये वैलिड है। तो जैसे ही वो पीरियड एक्सपायर कर जाता है तो उसके बाद जो है आ, वो खुद ब खुद आ, आ, तो टाइम स्टैंप लगा दिया। तो अब जो है उस स्पेसिफिक पीरियड के बाद जो है अब उसको यूज नहीं किया जा सकेगा। तो अब देखें जो टिकट टेकिंग जो प्रोसेस है इसको भी थोड़ा सा चेंज किया गया। ऑथेंटिकेशन सर्वर को कहा हमने कि हमें कनेक्ट होना है टिकट ग्रांटिंग सर्विस के साथ, आ, और टिकट ग्रांटिंग सर्विस जो है अब आपको टिकट इशू करेगा सर्वर के लिए। तो ऑथेंटिकेशन सर्वर को अलग किया गया, टीजीएस को अलहदा किया गया और सर्वर को अलहदा किया गया। यानी अब फोर एंटिटीज इसमें आ गई। फर्स्ट एंटिटी क्या है? क्लाइंट है। Second is the authentication server, तीसरा क्या है? टीजीएस है, और थर्ड क्या है? सर्वर है। अब इसमें क्या हो रहा है कि एक क्लाइंट जो है ऑथेंटिकेशन सर्वर को रिक्वेस्ट करता है along with the ID of client, uh, TGS, ID of TGS, ticket granting service and timestamp. अब ऑथेंटिकेशन सर्वर क्लाइंट को क्या करता है, इसको ये इशू कर देता है।
Shared key of the C and TGS, ID of TGS, timestamp 2, lifetime and ticket to the TGS. अब आप देखिए कि इसको थोड़ा सा हम टेक्निकली देख लें कि ये आईडी ऑफ टीजीएस और ये आईडी ऑफ टीजीएस सेम होंगी, तो इससे पता ये चलेगा कि कौन सा स्पेसिफिक जो कस्टमर है या क्लाइंट है इसके साथ हम आ, ने रिक्वेस्ट भेजी है। अब इस टिकट को इनक्रिप्ट किया गया है with the key of the client, KC, client, client key. तो अब क्लाइंट के अलावा कोई भी बंदा इसको डिक्रिप्ट नहीं कर सकता। तभी जब क्लाइंट के पास आ जाएगा तो क्लाइंट के पास अब टिकट भी आ गया है, लाइफ टाइम भी आ गया है, आईडी ऑफ टीजीएस भी आ गया और shared key between KC and TGS वो भी इसके पास आ गया है। अभी केसी कामा टीजीएस क्या है? It is a shared key between the client and the server. अब ये इसको लेकर चला जाएगा टीजीएस के पास, उसने दी और उसके साथ सर्वर इंफॉर्मेशन दी और ऑथेंटिकेटर सी इसने दे दिया। अब क्लाइंट क्या करेगा? टीजीएस क्लाइंट को फिर shared key between the client and the server provide कर देगा। आईडी ऑफ वी, इसको थोड़ा सा अच्छा, ये मैंने थोड़ा सा वो फर्क करने के लिए ये किया कि आपको थोड़ा सा अंदाजा हो, ठीक है ना। अच्छा अच्छा, अब आप देखें यहाँ पर, तो ये इस टिकट को लेकर सेंड करेगा अब ये सर्वर के पास with authenticator C of the client. अब सर्वर कैसे इसको करेगा? डिक्रिप्ट करेगा इसको क्योंकि इसके पास देखें ना के सी कामा we available है। हा? और ये क्लाइंट को इंक्रिप्टेड फॉर्म में सेंड करेगा time stamp five plus one ये इसको इशू कर देगा। अब इनके बीच में क्लाइंट और सर्वर के बीच में कम्युनिकेशन स्टार्ट हो गई। तो वो जो रिप्ले अटैक था, यहाँ पर हमने जो बोला for the indefinite period of time अगर आप एक टिकट को इशू कर देते हैं तो वो इसको रिजॉल्व कर, क्योंकि लाइफ टाइम इसके साथ गिवन है और उस स्पेसिफिक पीरियड के बाद जो है ये क्या हो जाएगा, ये एक्सपायर हो जाएगा। तो से फॉर एग्जांपल आपने इसको वन आवर के लिए इशू किया है तो ये क्लाइंट क्या करेगा, वन आवर के लिए इसके साथ कम्युनिकेशन कर लेगा और आफ्टर वन आवर जो है हाँ हाँ और टिकट एक्सपायर हो जाएगा। तो इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम जी।
Sir I have a question.
Ji ji.
Sir अगर डेटा कंटिन्यूअसली आ रहा हो सर रियल टाइम में तो फिर सर ये ऑथेंटिकेशन कैसे होगी सर?
हाँ हाँ। अच्छा देखिए डेटा तो आपको तभी रियल टाइम में मिलेगा ना कि सर्वर आपको एक बार ऑथेंटिकेट करे।
हाँ।
बात समझ आ रही?
बिल्कुल सर।
अब देखें ये डेटा रियल टाइम में आने से पहले की बात है कि सर्वर आपको तब देगा ना डेटा रियल टाइम में कि आपकी ऑथेंटिकेशन हो जाए। तो ये प्रोसेस फॉर the authentication है। बात की समझ आ रही है?
ओके सर।
एक बार आप ऑथेंटिकेट हो गए, इसके बाद फिर अब देखिए ना, मैं आपको एक मिसाल दूं कि जब तक आप एलएमएस के साथ कनेक्ट नहीं होते उस टाइम तक आपको आपका जो क्विज है वो ओपन नहीं होता।
हाँ सर।
समझ आ गई बात की? तो जब आप ऑथेंटिकेशन आपकी हो जाए तब आपके लिए क्विज ओपन हो जाता है।
यस सर।
सिमिलरली जब एक सर्वर आपको ऑथेंटिकेट तब आपको रियल टाइम में वो डेटा सेंड करना शुरू कर देता है। मैं इसकी एक और मिसाल आपको दूं कि जिस तरह ये यूट्यूब सर्वर है, तो यूट्यूब सर्वर के ऊपर आप विदाउट लॉगिन भी आप बेशुमार वीडियोस आप देख सकते हो, लेकिन अगर आपका अपना एक चैनल है तो उसके ऊपर अगर आप जो है अपने वीडियोस को अपलोड कर या डाउनलोड करना चाहते हो अपने चैनल से, तो आपको लॉगिन होना पड़ता है। तो जब तक आप लॉगिन नहीं होते तो आपको वो अलाउ नहीं करता। I think you are understanding my question.
Yes sir, बिल्कुल बिल्कुल सर, समझ आ गई अभी।
अच्छा, अब अब देखिए ये इसका पूरा वो प्रोसेस है।
बिल्कुल सर।
इसमें क्या होता है कि यूज़र वन जो है वो लॉगिन होता है ticket granting ticket authentication server के लिए, ठीक है। अब इसके बेस पर वो क्या करते हैं, इसको टिकट प्लस सेशन की असाइन कर देता है, वो इसको ऑथेंटिकेशन सर्वर के पास प्रोवाइड कर देता है और वो यहाँ से क्या करते हैं, सर्वर के पास आ जाता है और सर्वर जो है इसको रिटर्न में सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो देखिए अब यहाँ पर इस डायलॉग को कि पहले क्लाइंट किसके साथ कम्युनिकेट करते हैं, ए इसके साथ। तो देखिए ए इसके साथ कम्युनिकेशन कर ली, उसने टिकट और सेशन की दे दी। हाँ देखिए सेशन की और ये टिकट, समझ आ गई। अब ये हो गया, इसने क्या कर दिया, इसको टिकट ग्रांटिंग सर्विस के पास भेज दिया। टिकट ग्रांटिंग सर्विस नजर आ रहे हैं ना। अच्छा, टिकट ग्रांटिंग सर्विस वो इसको टिकट इशू कर देते किसके लिए, एक्चुअल सर्वर के लिए। अब देखिए जो क्वेश्चन यहाँ पर मेरा है, क्वेश्चन जो है वो मेरा वो ये है कि सर्वर जो है क्लाइंट के साथ डायरेक्ट कम्युनिकेशन में नहीं है, तो अगर एक फेक यूजर आएगा तो वो केरबरोस में ही स्टॉप हो जाएगा, सर्वर आराम से बैठा रहेगा। जब ये यहाँ पर बिल्कुल सौ फीसद इसको इंश्योर हो जाता है तो तब ये सर्वर इसको सर्विसेज प्रोवाइड कर देता है। बात की समझ आ गई। तो सर्वर के ऊपर डायरेक्ट जो अटैक है वो भी मिनिमाइज हो गई।
एक बात ये केरबरोस एंड सर्वर के दरमियान कोई कनेक्शन क्यों नहीं है सर?
केरबरोस और सर्वर के दरमियान नेटवर्क के बीच में कम्युनिकेशन है, लेकिन यहाँ पर इसकी जरूरत नहीं है मेंशन करने की, क्योंकि हम इसको क्लाइंट के पर्सपेक्टिव से वो कर रहे हैं। क्योंकि ये केरबरोस और ये जो है ना ये सर्वर, ये दोनों एक ही नेटवर्क के ऊपर अवेलेबल है सिक्योर फॉर्म में, लेकिन अनट्रस्टेड हमारे पास क्लाइंट है। I think you are understanding what am I saying.
Ji sir.
तो यहाँ पर हमने शो नहीं किया हुआ, और वो देखें यहाँ पर ना रीजन ये है कि आप देखें आ, ये जो ऑथेंटिकेशन और इन इसमें कोई इंफॉर्मेशन जो है आ, वो क्लाइंट के पर्सपेक्टिव में सर्वर को नहीं जा रही। क्यों कि केरबरोस is trusted, Kerberos जो है वो भी ट्रस्टेड है और ये जो सर्वर है वो भी ट्रस्टेड है, तो दोनों ने एक दूसरे के सीक्रेट इसको अंडरस्टैंडेबल।
लेकिन सर बात फेक की जाती है ना, जब बात फेक की जाती है सर वो सक्सेसफुल नहीं होता ना सर।
जी क्या जी?
सर जो फेक हमारे पास हाथ
आवाज़ बोले। हाँ फेक क्लाइंट अगर है, बिल्कुल फेक क्लाइंट अगर है। जी तो
सर तो फिर उसमें फिर हमारे पास मसला नहीं आएगा सर?
नहीं, देखें ना फेक होगा ना तो वो केरबरोस इसको स्टॉप कर लेगा ना। बात की समझ आ रही है ना?
जी
तो इसमें एडवांटेज ये होगा ना कि सर्वर के पास सिर्फ़ जेन्युइन यूज़र्स जाएँगे। बात की समझ आ रही है ना? मसलन देखिए, मैं आपको एक और मिसाल दूँ कि एक एरोप्लेन है, जहाज़ है, उसमें सवार होने के लिए एक लंबी कतार लगी हुई है।
जी सर सुन रहे
तो इस सर्वर को आप एरोप्लेन कंसिडर करें। तो अब केरबरोस को जो है, आप उसकी जो सिक्योरिटी गार्ड है और वो कंसिडर कर लें। तो वो जाके वहाँ पर हर एक के टिकट्स और वो सारा कुछ चेक चेक करते हैं वगैरह वगैरह। तो अभी देखिए ना केरबरोस और सर्वर के बीच में तो अंडरस्टैंडेबिलिटी है। हाँ जो सिक्योरिटी गार्ड है और जो एरोप्लेन में पायलट बैठा हुआ है। लेकिन क्लाइंट की बात है ना कि किस क्लाइंट को जहाज़ में बैठाना है और किसको बैठाना नहीं है। बात की समझ आ रही है नहीं?
जी सर।
जी।
अच्छा ये नमाज़ हम पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह फिर हम इसको रिज्यूम कर लेते हैं।
ठीक है।
ओके।